हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी हम आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए हम सुनाते हैं आप लोगों को कहानी। है क्या, एक बार की बात है, सूखा पड़ने के कारण नदी और कुएं का पानी सूख गया था, जिसके कारण लोगों को पीने का पानी नहीं मिल पा रहा था और इसकी वजह से लोग पानी लेने के लिए बहुत दूर कहीं नदी के पास जाते थे, जिसके कारण लोगों को बहुत ही ज़्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि इतनी दूर से पानी लाने के कारण लोग बहुत परेशान हो जाते थे और उतना ज़्यादा पानी वह ला भी नहीं पाते थे। इस समस्या का समाधान ढूंढने के लिए लोगों ने उस गांव के मुखिया के पास सलाह लेने के लिए गए और पूछा कि पानी की इतनी ज़्यादा समस्याएं हैं, इनको कैसे दूर किया जाए। तब मुखिया ने काफ़ी विचार किया, पर मुखिया के भी कुछ समझ में नहीं आया। यही सब आपस में बातचीत कर रहे थे, तभी उनको दूर से एक साधु महाराज आते हुए दिखाई दिए। जब साधु महाराज पास में आए, तब गांव के मुखिया ने उन साधु महाराज से सारी समस्या बताई और कहने लगे कि बारिश ना होने के कारण सूखा पड़ गया और सूखा पड़ने के कारण नदी और तालाब का पानी सूख गया है, जिसके कारण लोगों को पानी पीने तक का नहीं मिल पाता है। लोग बहुत दूर जा कर के पानी लेकर आते हैं, पर उतने से पानी से कुछ भला नहीं होता और लोगों को पानी लाने में समस्या भी बहुत होती है। यह सुनकर साधु महाराज कहने लगे, ठीक है, कल से तुम लोग शाम ढलते ही अपने अपने घर के सामने एक एक बर्तन रख देना और अगले दिन उस बर्तन को अपने घर के अंदर सुबह होने से पहले ही रख लेना। पर उससे पहले एक शर्त है कि कोई भी व्यक्ति एक दूसरे के पानी को नहीं छुएगा और ना ही कोई किसी से पानी मांगेगा। लोगों ने साधु महाराज की यह शर्त मान ली और अगले दिन से हर एक व्यक्ति अपने अपने दरवाजे एक बर्तन रख देता था और जब वह सुबह उठता था तो देखता था कि उस बर्तन में पानी भरा हुआ है। सुबह होने से पहले ही लोग उस बर्तन को उठा करके अपने अपने घर में रख लेते। इसी तरह कम से कम महीने भर बीत गए। तब एक दिन उस गांव के मुखिया के मन में यह विचार आया कि चलो गांव में चलकर लोगों से पूछते हैं कि सभी को बराबर बराबर पानी मिल रहा है। यह सोच करके गांव के मुखिया जब गांव वालों के बीच में आए और पूछने लगे कि साधु महाराज के द्वारा दिया गया पानी सभी को पर्याप्त मिल रहा है, तब कुछ लोगों ने यह बताया कि मुझको तो इतना पानी मिलता है कि खाना बना लें, पी लें, बाकी नहाने और कपड़े धुलने धुलने तक के पानी नहीं बचता है। पर उन्हीं में से कुछ लोग यह बता रहे थे कि मुझको तो इतना पानी मिलता है कि खाना बनाते हैं, नहाते धोते हैं, कपड़े वगैरह सब धुल जाते हैं। पर उन्हीं में से कुछ लोग ऐसे भी थे जो यह बता रहे थे कि नहीं, बहुत पानी मिलता है, इतना पानी मिलता है कि नहाने धोने खाने पीने के बाद में भी पानी बच जाता है। वह जो पानी बच जाता है उसको तो मैं अपने घर में लगे पौधों में डाल देता हूँ। यह सुन करके गाँव के मुखिया को बड़ा आश्चर्य हुआ और उन्हों और उन्होंने इस बात का पता लगाने के लिए फिर उन साधु महाराज जी के पास गए और अपनी बात को बताया कि साधु महाराज, गाँव में कुछ लोगों को इतना पानी मिलता है जो कि सिर्फ़ भोजन बनाते हैं और पीते हैं, बाकी ख़त्म हो जाता है। उन्हीं में से कुछ लोगों ने बताया कि इतना पानी मिलता कि नहाने और खाने भर तक के लिए मिलता है। पर उनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने बताया कि इतना पानी मिलता कि नहाने, खाने, पीने भर से भी बच जाता है। तो वह पानी मैं अपने घर के गार्डन में लगे पौधों में डाल देता हूँ। आखिर में इसका कारण क्या है? तब वह साधु महाराज कहने लगे कि इस बात का रहस्य अगर जानना चाहते हो तो कल तुम शाम के समय हमारे कुटिया में आ जाना और अपने साथ में उन सभी गाँव वालों से भी कहना कि वह अपना अपना बर्तन लेकर के साधु महाराज जी की कुटिया में पहुँच जाएँगे। तब गाँव के मुखिया ने ऐसा ही किया। गाँव वालों के साथ में मिल करके शाम के समय साधु महाराज की कुटिया पर पहुँच गया। जब सभी गाँव वाले साधु महाराज की कुटिया पर पहुँचे तो वहाँ जा करके जब लोगों ने अपना अपना बर्तन रखा तो देखा किसी का छोटा है, किसी का बड़ा तो किसी का बहुत बड़ा। यह देख करके लोग एक दूसरे का मुँह देखने लगे। तब साधु महाराज कहने लगे कि अब तुम्हें इसका रहस्य पता चल गया होगा कि किसी को पानी कम मिलता, किसी को ज़्यादा। क्योंकि मैंने तो तुमसे पहले ही यह कहा था कि मैं सभी को एक एक बर्तन पानी दूँगा। जो अपने यहाँ एक बर्तन रखेगा, मैं वह बर्तन भर के पानी दूँगा। तो उन्हीं में से कुछ लोगों ने बाल्टी रखी, कुछ लोगों ने कोई छोटा बर्तन रखा और कुछ लोगों ने बड़ा कंटेनर रख दिया। तो उनको इतना ज़्यादा पानी मिला कि अपने इस्तेमाल के बाद वह बचा हुआ पानी वह लोग पौधों में डाल देते थे। पर जो बड़ा कंटेनर रखते थे, वह लोग ज़्यादा समझदार थे, क्योंकि उनको यह पता था कि पानी का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। वह लोग ज़्यादा बुद्धिमान थे। साधु, तब साधु महाराज उन लोगों से कहने लगे कि तुम लोग कब तक के इसी तरह से फ्री का पानी पीते रहोगे? कुछ ऐसा क्यों नहीं करते कि जो पानी खुद तुम्हारे पास आ जाए? क्योंकि हम प्रकृति को जितना ज़्यादा समझेंगे, प्रकृति हमें उतना ही देगी। और अगर हम प्रकृति को कम समझेंगे तो वह हमें, हम उसके विषय में कम समझ पाएँगे और उससे कम सुविधाएँ ले पाएँगे। यह सुन करके सभी लोग अपने अपने बर्तनों को पानी सहित उठाया और अपने घर चले आए। वहाँ आ करके लोगों को साधु महाराज के द्वारा कही हुई बात बहुत समझ में आई। उसके बाद लोगों ने आपस में एक दूसरे से बात करना शुरू किया कि आखिर में ऐसा क्या किया जाए कि पानी हम लोगों को पर्याप्त मात्रा में मिल सके। लोगों ने एक दूसरे से बात की और हफ़्ते दस दिन की मेहनत के बाद लोगों ने एक नाला बनाया और नाले के द्वारा उस नाले को नहर के पास, उस नहर को नदी के पास खोद करके लेकर गए। फिर उसी नदी से पानी ले करके अपने गाँव तक आए। जब उस नहर से नदी का पानी आने लगा तो लोगों को पर्याप्त मात्रा में पानी मिलने लगा। दोस्तों, यह रही आज की कहानी। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम जितना ज़्यादा प्रयास करेंगे, हमें उतनी ही सफलता मिलेगी, क्योंकि साधु महाराज के द्वारा कही हुई बात लोगों के समझ में आ गई और उन्होंने अपने प्रयास को जारी रखा और नदी के द्वारा पानी उनके गांव तक आ गया। दोस्तों, यह रही आज की कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली video में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।